तो ये DOM manipulation सीखने से पहले सबसे पहले हमें जानना होगा कि ये डॉम क्या होता है। डॉम को जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले इसको समझने के लिए चलते हैं अपने ब्राउज़र में, और यहाँ पर एक मैंने फ़ाइल ओपन की है, वो है index.html। और अगर इसके एलिमेंट्स टैब के अंदर हम देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ स्ट्रक्चर दिखेगा। देखिए, सबसे पहले तो ये डॉक टाइप दिखेगा HTML, जो कि HTML5 का सिंटैक्स है, और उसके बाद ये HTML tag यहाँ पर ओपन हो रहा है और यहाँ पर ये लास्ट में क्लोज हो रहा है। और उसके बाद ये हेड टैग है इसके अंदर, और हेड टैग के अंदर भी अपने कुछ नेस्टेड टैग्स है, ठीक है। और उसके बाद ये बॉडी टैग अगर आप देखोगे तो उसके अंदर भी अपने कुछ, ये देखिए ये H1 यहाँ पर दिख रहा है जो कि हमारे यहाँ पर ब्राउज़र के अंदर आपको दिख रहा है, और इसी तरह से ये बॉडी टैग यहाँ पर क्लोज भी हो रहा है, ठीक है। अगर इस स्ट्रक्चर को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये कुछ ट्री टाइप का स्ट्रक्चर हमें लगता है, क्योंकि इसके अंदर पेरेंट है और पेरेंट के अंदर कुछ चिल्ड्रन है और उन चिल्ड्रन के और भी चिल्ड्रन है, है ना, मतलब कुछ ट्री टाइप का स्ट्रक्चर। और ये जो स्ट्रक्चर आप यहाँ पर देख रहे हो ये बेसिकली हमारा HTML का स्ट्रक्चर है, हमारे डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर है। लेकिन अगर हम यहाँ पर JavaScript के साथ काम कर रहे हैं, हमें JavaScript का यूज़ करके ये जो स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर दिख रहा है इसको हमें मैनिपुलेट करना है, इसको हमें चेंज करना है, इसको हमें इसके अंदर कुछ नए एलिमेंट्स हमें ऐड करने हैं, ठीक है, मतलब इसके साथ बेसिकली हमें इंटरेक्शन करना है। तो JavaScript से इसके अंदर हम इंटरेक्शन कैसे कर पाएंगे? तो यहाँ पर ब्राउज़र क्या करता है, हमारे लिए इसी स्ट्रक्चर का एक रिप्रेजेंटेशन बनाता है जो कि एक JavaScript ऑब्जेक्ट होता है। मतलब सेम इसी स्ट्रक्चर को लेता है और इसको एक ऑब्जेक्ट के अंदर कन्वर्ट करता है, जिसको हम बोलते हैं डॉम या फिर डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल। और हाँ, और एक चीज़, ये जो आपको स्ट्रक्चर यहाँ पर दिख रहा है, इस स्ट्रक्चर के अंदर हर एक टैग, हर एक टैग बेसिकली एक नोड होता है, एक अपने आप में एक ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। और आपको पता ही होगा JavaScript के अंदर हर एक ऑब्जेक्ट की अपनी अपनी कुछ मेथड्स होती है, अपनी अपनी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, और फिर अभी हम इसका फ़ायदा उठाने वाले हैं। तो अभी के लिए आपको डॉम के बारे में बस इतना ही समझना है। तो चलिए जल्दी से कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स देखते हैं और देखते हैं कि कैसे हम डॉम को मैनिपुलेट कर सकते हैं। तो डॉम को मैनिपुलेट करने से पहले सबसे पहले तो हमें ये जो नोड्स आपको यहाँ पर दिख रहे हैं इसको नोड बोला जाता है। हर एक जो एलिमेंट आपको दिख रहा है इसको नोड बोला जाता है हमारे डॉम के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर किसी नोड को हमें चेंज करना है या फिर मैनिपुलेट करना है तो सबसे पहली जो स्टेप होती है वो होती है उसको सिलेक्ट करना या फिर उसको गेट करना हमारे JavaScript फाइल के अंदर। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम किसी भी नोड को या फिर ये जो एलिमेंट है उसको हम गेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर कोई भी एलिमेंट को गेट करने के मेजर चार तरीके हैं, तो सबको हम एक एक करके देखने वाले हैं। तो सबसे पहला जो है वो है गेट, देखिए इस यहाँ पर लिख लेते हैं एलिमेंट बाय आईडी। ये सबसे पहले हमें देखना है गेट एलिमेंट बाय आईडी। तो इसके नाम में ही है कि get element by ID, ID का यूज़ करके हमें कोई जो एलिमेंट है वो गेट करना है। तो हमें एचटीएमएल के अंदर आपको पता होगा कि हम यहाँ पर देखिए, इसको मैं ओपन करता हूँ, ये हमारी index dot H T M L file है और जिसके अंदर अभी ज़्यादा कुछ है नहीं। इसके अंदर ये मेटा जो भी बॉयलर प्लेट है और बॉडी के अंदर जो हमारी JavaScript फाइल है स्क्रिप्ट डॉट जे एस, उसको मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। और बॉडी हमारी अभी एम्प्टी है। तो अभी यहाँ पर बताया है कि गेट एलिमेंट बाय आईडी। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले तो एक एलिमेंट बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं एच वन करता हूँ और यहाँ पर लिखते हैं JavaScript इज़ ऑसम, ठीक है। ये हमारा एक टाइटल हो गया और हम गेट एलिमेंट बाय आईडी कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इस एलिमेंट को मैं आईडी दूंगा। तो आईडी कुछ भी आप दे सकते हो इसको, यहाँ पे मैं आईडी देता हूँ हेडिंग, ठीक है। और अभी इस आईडी का यूज़ करके मुझे इस ये जो हमारा एच वन है इसको हमें गेट करना है। तो कैसे करना है, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर आपको आना है, सबसे पहले तो एक वेरिएबल आपको बनाना है, क्योंकि वो जो एलिमेंट आप गेट कर रहे हो उसको आपको स्टोर करना होगा। तो यहाँ पर करते हैं, इसको कुछ भी नाम अगेन आप दे सकते हो, मैं हेडिंग नाम दे रहा हूँ। और ये जो गेट एलिमेंट बाय आईडी है इसको अगर आपको यूज़ करना है वो हमें मिलता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट के ऊपर। तो बेसिकली जो हमारा डॉम ऑब्जेक्ट है वो होता है ये डॉक्यूमेंट, ठीक है। जो ट्री की बात हम कर रहे थे ये बेसिकली ये डॉक्यूमेंट है हमारा और ये एक ऑब्जेक्ट है। तो इसके अंदर हम जो भी मेथड्स है हमारी वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो गेट एलिमेंट बाय आईडी है ये इसके ऊपर हम कर सकते हैं। देखिए गेट एलिमेंट बाय आईडी, और आपको बिल्कुल इस तरह से इसको लिखना है। देखिए ये कैमल केस यहाँ पर यूज़ हो रही है और ये एक मेथड है, तो इसको मैं कॉल करूँगा और इसके अंदर जो भी आईडी है आपकी वो यहाँ पर करनी है। तो मैं यहाँ पर हेडिंग लिखूँगा, ठीक है। और यहाँ पर जल्दी से करते हैं कंसोल डॉट लॉग हेडिंग और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिल रहा है। तो यहाँ पर चलते हैं और चेक करते हैं हमारे कंसोल के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एच वन हमें दिखेगा, सेम वो नोड हमारा जो हमने index dot H T M L file के अंदर लिखा था। तो आप देख सकते हो कि हमने हमारे डॉम के अंदर से जो भी आ, हमारा एलिमेंट जो है वो हमने गेट किया है, और वो कैसे किया है, गेट एलिमेंट बाय आईडी। और हाँ, बाय द वे ये जो आईडी है हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर ये यूनिक होना चाहिए, ठीक है। मतलब ये जो डॉक्यूमेंट है, ये जो इंडेक्स फाइल है, यहाँ पर हेडिंग नाम की जो है ये एक ही आईडी होनी चाहिए। ऑलराइट, तो अभी देखते हैं कि दूसरा कौन सा तरीका है। यहाँ पर इसको मैं कमेंट करता हूँ और यहाँ पर करते हैं देखिए सेकंड, और ये है get element by tag name, ठीक है। ये मेथड है, इसकी मदद से भी आप इसको गेट कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जो एच वन है, अभी आईडी की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम टैग जो है एच वन जो आपको टैग दिख रहा है इसकी मदद से हम इसको गेट करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर फिर से करते हैं हेडिंग, और डॉक्यूमेंट के ऊपर हमें इसको गेट करना है। सबसे पहले document dot get element by, यहाँ पर देखिए कुछ हमारे वी एस कोड के अंदर यहाँ पर कुछ हमें ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पर हमें दिख रहा है कि कौन सी कौन सी मेथड्स अवेलेबल है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर देखिए get elements by tag name, और बाय द वे यहाँ पर मैंने एस मिस कर दिया, ठीक है, get elements by tag name. और इसको मैं इस तरह से करूँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा कौन सा टैग है हमारा, एच वन, ठीक है। और इसको भी जल्दी से करते हैं console dot log heading, save करेंगे। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो अभी देखिए ये हमें थोड़ा सा अलग दिख रहा है। यहाँ पर हमें दिख रहा है कि H T M L collection, basically collection क्या होता है, कुछ चीज़ों को इकट्ठा करके जो लिस्ट हमारी बनती है वो बेसिकली होता है कलेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसको मैं ओपन करूँगा तो बेसिकली इसके अंदर ज़ीरो मुझे दिख रहा है, मतलब एक इंडेक्स है, मतलब एक एलिमेंट है। यहाँ पर लेंथ अगर देखोगे तो वन है, इसका मतलब इस कलेक्शन के अंदर हमें एक टैग मिला है जो कि है एच वन। और अगर मैं करूँगा ये बाय द वे ये एरे टाइप है, तो आप इसको जो फर्स्ट एलिमेंट है उसको अगर गेट करना है तो आप इस यहाँ पर इसको जो एरे के अंदर हम करते हैं तो इस तरह से इंडेक्स आप दे सकते हो। और अगर सेव करूँगा तो अभी आप देख सकते हो कि जो पहले हमें मिला था उस टाइप का ये जो नोड है हमें ये मिला है। अभी ये जो कलेक्शन है ये हमें क्यों मिला था, तो इसका जवाब ये है कि यहाँ पर अगर आप पढ़ोगे तो गेट एलिमेंट्स, एलिमेंट्स देखिए ये एक नहीं है, ये मल्टीपल एलिमेंट्स हमें मिलता है बाय टैग नेम। इसका मतलब हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर जितने भी एच वन होंगे वो सारे हमें मिलेंगे एक कलेक्शन के अंदर। इसको आपको मैं प्रूव करके दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर मैं और एक एच वन ओपन करता हूँ, देखिए, और इसके अंदर लिखते हैं दिस, देखिए this is my another, another क्या करते हैं हेडिंग, ठीक है, सेव करेंगे और यहाँ पर ये भी मैं सेव करूँगा और रिफ़्रेश करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले तो हमारे ब्राउज़र के अंदर ये चीज़ें दिख रही है। और अभी एच टी एम एल कलेक्शन अगर देखेंगे तो उसके अंदर दो आइटम्स है। देखिए यहाँ पर एच वन है, जिस ये देखिए कहा गया, ये रहा एच वन है और ये जो हैश हेडिंग आपको दिख रहा है ये बेसिकली आईडी दिखा रहा है कि ये एच वन जो है इसके ऊपर एक हेडिंग नाम की आईडी भी है, ठीक है। और यहाँ पर देखोगे तो ये वन इंडेक्स पे अभी लेंथ अगर देखो तो टू है, तो ये दूसरा आइटम हमें मिल रहा है। और ये बेसिकली ऑब्जेक्ट होता है, देखिए इतना पावरफुल है, हर एक नोड, ये एच वन एक नोड हो गया, ये एक नोड हो गया, और हर एक नोड के ऊपर हमें कुछ प्रॉपर्टीज़ मिलती है और बहुत सारी मेथड्स मिलती है। देखिए बहुत सारी है, हज़ारों प्रॉपर्टीज़ इसके ऊपर हैं, ठीक है। और इस इसके अंदर बेसिकली हमें जाने की अभी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अभी बस इतना ही समझना है कि ये एच टी एम एल कलेक्शन हमें रिटर्न करता है जो भी ये मेथड है। देखिए elements by tag name, okay. तो अगर आपको इसको किसी को गेट करना है, फॉर एग्जांपल ये वाले को, तो आप यहाँ पर जो ब्रैकेट है, ब्रैकेट देके उसके अंदर जो इंडेक्स है हमारी वो दे सकते हो, ठीक है। तो ये होता है get elements by tag name. तो इसको मैं अभी कमेंट करता हूँ और अभी देखते हैं कि तीसरा क्या है। देखिए तीसरा यहाँ पर लिखते हैं गेट एलिमेंट्स, देखिए यहाँ पर करते हैं बाय क्लास नेम, ये हमारी नेक्स्ट मेथड है। और अभी देखते हैं कि कैसे हम इसको इस मेथड का यूज़ करके गेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये जो आईडी हमने दी थी यहाँ पर, इसको क्या करता हूँ मैं एक क्लास देता हूँ, ठीक है। और आईडी यूनिक होती है, लेकिन ये जो क्लास होता है ये आप मल्टीपल भी कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर क्लास देता हूँ हेडिंग, ठीक है। और ये जो एच वन है इसको भी करता हूँ सेम क्लास में दूंगा, देखिए हेडिंग। अगर अभी मैं सेव करूँगा और यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले तो हेडिंग इस तरह से करते हैं और डॉक्यूमेंट डॉट गेट देखिए एलिमेंट्स बाय और यहाँ पे करते हैं क्लास नेम, ये देखिए ये वाला। और यहाँ पर आपको सिंपली लिखना है कि कौन सा क्लास आप गेट कर रहे हो, किस क्लास को यूज़ कर रहे हो। तो हेडिंग क्लास हमने यहाँ पर दिया है। और अभी अगर मैं सेव करूँगा, यहाँ पर हम इसको लॉक भी कर रहे हैं और चलते हैं ब्राउज़र में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमें फिर से वही कलेक्शन मिल रहा है, एच टी एम एल कलेक्शन जो था। और बिल्कुल उसी तरह से ये एरे टाइप है, उसके अंदर ज़ीरो वन इंडेक्स है, दो आइटम्स है बेसिकली। और एच वन यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको ओपन करेंगे तो फिर से ये एक नोड है, तो इसके अंदर बहुत सारे मेथड्स और प्रॉपर्टीज़ हमें मिलती है। थोड़ी देर के बाद हम देखने वाले हैं कि ये प्रॉपर्टीज़ और मेथड को यूज़ करके हम कैसे इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर दो आइटम्स हमें मिले। तो बेसिकली जो हमारी ये मेथड थी टैग, ये देखिए get elements by tag name, और get elements by class name. तो ये बेसिकली हमें क्या करती है, एक कलेक्शन रिटर्न करती है। जितने भी क्लासेस होंगे इस नाम के, तो सारे जो एलिमेंट्स है हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर सबको वो रिटर्न करेगी। अभी इसके बाद जो नेक्स्ट वाली है वो है, देखिए यहाँ पर मैं इस तरह से करता हूँ, और वो है क्वेरी सिलेक्टर। देखिए ये बहुत ही पावरफुल है और ये थोड़ी सी नई है सिलेक्टर, ठीक है। और ये बाय the way ये मेरी फेवरेट है, मैं ये वाली यूज़ करता हूँ हमेशा। आ, इसके अंदर होता ये है बेसिकली क्वेरी सिलेक्टर ये एक मेथड आती है और इसकी जो सबसे खासियत ये है, इसके अंदर आप बिल्कुल सी एस एस टाइप के सिलेक्टर है वो लिखते हो। कैसे, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आ, इसको क्या करूँगा, इसको करता हूँ आईडी। ये है आईडी हेडिंग और ये है क्लास हेडिंग। तो अभी मैं सबसे पहले इसको गेट करूँगा जिसकी आईडी हेडिंग है। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, यहाँ पर अगेन एक वेरिएबल बना के स्टोर करेंगे उसको, जो भी हमें मिलेगा उस मेथड से। तो यहाँ पर करूँगा डॉक्यूमेंट डॉट देखिए क्वेरी सेलेक्टर, और इसके अंदर अभी C S S selector type हमें लिखना है। अगर आपने सी एस एस के अंदर देखा होगा तो अगर आईडी है तो हम क्या करते हैं, हैशटैग लगाते हैं और फिर इसके आगे जो है जो भी आपकी आईडी है वो लिखते हैं। तो हैशटैग यहाँ पर देख रहे हो ये आईडी के लिए है। अगर क्लास है तो हम क्या करते हैं, डॉट लगाते हैं। तो बिल्कुल सी एस एस सिलेक्टर्स जैसे होते हैं उसी तरह से आपको यहाँ पर पास करना है इसको। तो मैं अगर जिसकी आईडी हेडिंग है उसको गेट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर हैश में लगाऊंगा और अभी अगर सेव करके एक बार चेक करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर नल हमें दिख रहा है और क्यों दिख रहा है एक बार चेक करते हैं, क्योंकि हमने इस फाइल को सेव नहीं किया। और अभी चलते हैं तो आप देख सकते हो एच वन जिसकी आईडी हेडिंग है, JavaScript is awesome. Okay, और इसी तरह से अगर क्लास को हमें सिलेक्ट करना है तो वो भी बहुत सिंपल है। यहाँ पर हैश की जगह मैं क्या करूँगा, डॉट हेडिंग लगाऊंगा और अभी अगर चलते हैं रिफ्रेश करते हैं तो देखिए ये अभी दिखना चाहिए, क्यों नहीं दिख रहा है एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर क्लास हेडिंग हमने दिया है इसको और एक बार फिर से करते हैं, ये देखिए ये आ गया। ओके, ये रिफ्रेश में कुछ प्रॉब्लम था। Okay, H one class heading, this is my another heading. Okay, तो इस तरह से हम क्वेरी सिलेक्टर को यूज़ कर सकते हैं। और ये जो है ये सबसे एलिगेंट मेथड है, सबसे ब्यूटीफुल है और हमेशा मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसको यूज़ करें, ठीक है। और, और एक मेथड है यहाँ पर, इसको फाइव नंबर देता हूँ मैं, और ये बेसिकली सिमिलर है जो यहाँ पर हमने किया था, ठीक है। और वो है, देखिए यहाँ पर लिखते हैं क्वेरी सेलेक्टर, देखिए सेलेक्टर ऑल। अभी ये क्वेरी सिलेक्टर ऑल क्या करता है बेसिकली, जो यहाँ पर कर रहे थे ये get elements by tag name या फिर get elements by class name, बिल्कुल उसी तरह से हमें क्या करेगा, कलेक्शन रिटर्न करेगा। तो इसको समझने के लिए यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इस आईडी को भी करता हूँ क्लास, ठीक है। तो दो एलिमेंट्स है, दोनों के क्लास क्या है, हेडिंग है। तो यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट हेडिंग और document.queryselectorall, ठीक है। और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, डॉट हेडिंग, क्योंकि ये क्लास है। सेव करेंगे और यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये देखिए अभी ये थोड़ा सा जो क्लास है ये अलग है इसका नोड लिस्ट, लेकिन प्रिंसिपल वही है जो हमें कलेक्शन मिल रहा था। ये भी बेसिकली कलेक्शन ही है। तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर भी बिल्कुल उसी तरह से जितने भी एच वन होंगे जिसकी क्लास हेडिंग है वो सारे हमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक मेथड है जो कि आप यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, अभी हमने देखा कि किसी भी एलिमेंट्स को हम हमारे डॉक्यूमेंट से कैसे गेट कर सकते हैं। अभी देखते हैं कि हमें डॉम के अंदर हमें ट्रैवर्स कैसे करना है। मतलब अगर हमारे पास कोई एलिमेंट है, फॉर एग्जांपल ये एच वन है और फिर हमें एच वन के जो पहला एलिमेंट है उससे पहले वाला वो अगर हमें गेट करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, या फिर इसके बाद में कोई एलिमेंट है तो वो अगर हमें गेट करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हो कि उसके अंदर नेस्टिंग, इसके अंदर अगर कोई और एक एलिमेंट है तो वो जो चाइल्ड एलिमेंट जिसको बोलते हैं वो अगर गेट करना है तो वो कैसे कर सकते हैं। और इसी के साथ में अगर हमें पेरेंट चाहिए तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर एच वन जो है इसका पेरेंट कौन है, ये बॉडी, ठीक है। तो अगर हमें बॉडी को गेट करना है तो यहाँ पे इसका यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, इसका पेरेंट जो है वो भी गेट कर सकते हैं। तो उसके लिए बेसिकली कुछ मेथड्स आती है, तो जल्दी से हम दो तीन मेथड्स इसकी देखते हैं। तो यहाँ पर नीचे आते हैं और यहाँ पर करते हैं देखिए ट्रैवर्स डॉम, और यहाँ पे जो सबसे पहली मेथड है वो है पेरेंट नोड। तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं पेरेंट नोड। और अभी क्या करते हैं, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आते हैं और ये जो एच वन है इसको मैं हटा देता हूँ। और अभी क्या करता हूँ, यहाँ पर एक डिव बनाता हूँ सबसे पहले तो, और इसको मैं क्लास देता हूँ, क्लास देते हैं पेरेंट, ठीक है, इस तरह से। और बाय the way ये मैंने कैसे किया इतना फास्ट, तो बेसिकली ये एमेट जो प्लगइन है वो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ फास्ट एच टी एम एल जनरेट करने के लिए। अभी देखिए सिंपल है, एक डिव है और उसका क्लास है पेरेंट और उसके अंदर ये एच वन है हमारा। तो इनका अगर इस ट्री के अंदर रिलेशन देखेंगे तो एच वन जो है इस पेरेंट का चाइल्ड है क्योंकि वो उसके अंदर नेस्टेड है।
और इस चाइल्ड का पेरेंट कौन है, ये पेरेंट डिव है, ठीक है। तो अभी हमें हमारी जो मेथड है वो है पेरेंट नोड, मतलब अगर हमारे पास ये एच वन है तो उसका यूज़ करके अगर हमें पेरेंट नोड को गेट करना है, मतलब ये पेरेंट, तो वो हम इस मेथड की मदद से कर सकते हैं। कैसे? सबसे पहले तो हमें एच वन को गेट करना है, तो यहाँ पर आते हैं और फिर से यहाँ पर करते हैं, देखिए कॉन्स्ट हेडिंग और document dot query selector use करेंगे, क्वेरी सिलेक्टर, और यहाँ पर क्लास हमने दिया था उसको, देखिए हेडिंग, तो हमारे पास वो एच वन जो है वो मिल गया, ठीक है, हेडिंग क्लास। अभी इसका पेरेंट अगर हमें गेट करना है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर मैं करूँगा देखिए कॉन्स्ट पेरेंट, और यहाँ पर हमें क्या करना है, हेडिंग को इस तरह से लिखना है और उसके ऊपर पेरेंट नोड इस तरह से आपको लिखना है। और हाँ बाय the way ये मेथड नहीं है, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो हेडिंग के ऊपर पेरेंट नोड ये प्रॉपर्टी हमें लिखनी है, तो इससे क्या मिलेगा, अभी हमें इस पेरेंट के अंदर जो हमारा डिव है वो मिलेगा। तो इसको लॉक करके देखते हैं, कंसोल डॉट लॉग, और इसके अंदर करते हैं पेरेंट। सेव करेंगे और चलते हैं ब्राउज़र में और यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए डिव क्लास पेरेंट, ये जो पेरेंट नोड है हमें ये मिल चुका है, ठीक है। अभी इसके बाद जो नेक्स्ट वाला है वो है, देखिए यहाँ पर लिखते हैं चिल्ड्रन, देखिए नोड्स, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है। अभी इसको क्या, ये क्या करेगी हमें बेसिकली, इसको आपको जो एलिमेंट आप दोगे और उसके ऊपर आप चिल्ड्रन नोड्स अगर लिखोगे तो उस नोड के अंदर जो भी आपका नोड है यहाँ पर पेरेंट नोड, उसके अंदर जितने भी चिल्ड्रन हैं वो आपको मिल जाएंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले तो इसको गेट करते हैं और फिर इसके ऊपर हम वो मेथड कॉल करेंगे, तो वो हमें क्या रिटर्न करेगी, इस डिव के अंदर जितने भी हमारे चिल्ड्रन हैं, ठीक है। तो एच वन अभी हमारे पास एक ही है, तो देखते हैं यहाँ पर कैसे करते हैं इसको। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसको मैं इस तरह से यहाँ पर कमेंट करता हूँ और गेट करते हैं जो पेरेंट है, ठीक है। तो इसको हम बिल्कुल उसी तरह से यूजिंग क्लास क्वेरी सिलेक्टर देखिए, और यहाँ पर करते हैं पेरेंट, ठीक है। और इसके बाद अभी हमें क्या करना है, पेरेंट यहाँ पर हमें मिल गया, तो मैं क्या करूँगा, सीधा यहाँ पर करते हैं कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर करूँगा पेरेंट डॉट, और यहाँ पर हमें क्या करना है, वो जो हमारी देखिए प्रॉपर्टी है, क्या थी वो, चिल्ड्रन नोड्स। इस तरह से मैं इसको कॉल करूँगा तो अभी हमें जो एच वन है वो दिखना चाहिए। सेव करते हैं अनडिफाइंड, ओके, यहाँ पर हाँ ये रहा, ये चाइल्ड नोड्स है, ठीक है, चाइल्ड नोड्स है, इस तरह से आपको लिखना है। और अभी अगर सेव करेंगे तो आप देख सकते हो नोड लिस्ट यहाँ पर है, ज़ीरो के ऊपर टेक्स्ट हमें दिख रहा है, ये एच वन हेडिंग। अभी ये टेक्स्ट नोड यहाँ पर क्या है, तो ये बेसिकली अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो ये न्यू लाइन जो है, ये नए लाइन पे हमने किया है, तो ये न्यू लाइन जो कैरेक्टर होता है वो बेसिकली एक टेक्स्ट है। देखिए यहाँ पर अगर देखेंगे हम तो नोड वैल्यू क्या है, स्लैश एन, मतलब ये न्यू लाइन का कैरेक्टर होता है, ठीक है। तो ये न्यू लाइन हो गई, उसके बाद एच वन जो हमें चाहिए था, और उसके बाद ये और एक न्यू लाइन, क्योंकि हमारा यहाँ पर फिर से एक लाइन ब्रेक हम दे रहे हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली होता है हमारा चाइल्ड नोड्स। और अभी क्या करते हैं यहाँ पर इसके बाद देखिए, इसके बाद और एक प्रॉपर्टी देखते हैं, और ये जो प्रॉपर्टी है ये बहुत बार यूज़ होती है रियल लाइफ प्रोजेक्ट्स के अंदर, ठीक है। और ये है देखिए नेक्स्ट, यहाँ पर लिखते हैं नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग, ठीक है। थोड़ी सी लंबी है तो यहाँ पर देखते हैं कि इसको हमें कैसे यूज़ करना है और ये हमें क्या प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एच वन के आगे एक एच थ्री मैं क्रिएट करूँगा और यहाँ पर करते हैं this is my sub heading, okay. H one है और एच थ्री है। अभी अगर मुझे एच थ्री को अगर गेट करना है और हमारे पास क्या है हेडिंग, तो हेडिंग अगर हमारे पास है उसका यूज़ करके अगर हमें उसके आगे का जो नेक्स्ट सिबलिंग है, देखिए मैं सिबलिंग यहाँ पर बोल रहा हूँ, सिबलिंग मतलब क्या है, जो उसके साइड में होता है, उसके अंदर अगर है तो वो उसका चाइल्ड हो गया, ठीक है। ये रिलेशनशिप है यहाँ पर, उसके अंदर नेस्टेड है तो वो चाइल्ड हो गया, और साथ में है तो ये क्या हो गया, सिबलिंग हो गया। तो जैसे मेथड यहाँ पर है, देखिए मेथड नहीं प्रॉपर्टी नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग, इसका मीनिंग ये होता है कि इसका जो सिबलिंग है कौन सा वाला, नेक्स्ट वाला, जो कि है एच थ्री, एच वन का नेक्स्ट सिबलिंग एलिमेंट कौन सा है, एच थ्री। तो अगर मैं यहाँ पर एच वन को गेट करता हूँ, देखिए इस तरह से डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर और हेडिंग, अभी हमारे पास हेडिंग है जो कि एच वन है, और अभी मैं एच थ्री को गेट करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, सीधा लॉक करते हैं, इनलाइन करते हैं इसको थोड़ा सा हेडिंग, और इसके ऊपर करूँगा नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग, इस तरह से। और अभी अगर सेव करूँगा तो एच थ्री हमें कंसोल के अंदर दिखना चाहिए क्योंकि वही उसका नेक्स्ट सिबलिंग है। ठीक है, सेव करते हैं और चलते हैं ब्राउज़र में, तो आप देख सकते हो H three, this is my sub heading. ठीक है, और बिल्कुल इसी तरह से और एक मेथड आती है और वो है प्रीवियस सिबलिंग। देखिए यहाँ पर इसको मैं कमेंट करता हूँ और ये पूरी चीज़ को मैं कॉपी करूँगा यहाँ से और यहाँ पर करते हैं ये जो नेक्स्ट है, अभी नेक्स्ट नहीं लिखना है, यहाँ पर लिखना है प्रीवियस। ठीक है, अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले तो जो एच थ्री था उसको मैं गेट करूँगा, तो यहाँ पर करते हैं सब हेडिंग, देखिए हे, ओके हेडिंग इस तरह से कैमल केस करते हैं। ओके, ये सब हेडिंग मैंने वेरिएबल बना दिया और यहाँ पर आ, अभी यूज़ करेंगे एच थ्री, इस तरह से करते हैं क्वेरी सिलेक्टर। ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हो अभी मैं टैग यूज़ कर रहा हूँ, तो क्वेरी सिलेक्टर बेसिकली क्या करेगा, जो भी डॉक्यूमेंट के अंदर पहला टैग इसको मिलेगा एच थ्री वाला, वो यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा। अगर दो होंगे डॉक्यूमेंट के अंदर तो वो जो दूसरा है वहाँ तक जाएगा ही नहीं, जो भी पहला इसको मिलेगा उसको ये उठाएगा। ठीक है, तो एच थ्री हमारे पास एक ही है तो हम यहाँ पर इसको बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं एच थ्री को गेट करूँगा और मुझे इसको गेट करना है ये प्रॉपर्टी यूज़ करके, प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग, मतलब पीछे वाला जो सिबलिंग एलिमेंट है। ठीक है, तो अभी यहाँ पर क्या करते हैं, देखिए सब हेडिंग को मैं लिखूंगा यहाँ पर सब हेडिंग डॉट, देखिए प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग, सेव करते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं तो आप देख सकते हो एच वन हमें यहाँ पर मिल रहा है। इसका मतलब ये जो प्रॉपर्टी हमारी ये बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रही है। ठीक है, ऑलराइट, तो इस तरह से हम जो भी डॉक्यूमेंट के अंदर एलिमेंट्स है उसको गेट करते हैं, फिर हमें डॉक्यूमेंट के अंदर ट्रेवर्स करना है तो वो भी हम इस तरह से ये जो प्रॉपर्टीज़ हमने देखी इसकी मदद से हम कर सकते हैं। ऑलराइट, अभी देखते हैं कि हमारे जो एलिमेंट्स है उसको हमें मैनिपुलेट कैसे करना है। तो उसके लिए क्या करते हैं, यहाँ पर करते हैं देखिए मैनिपुलेशन, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा अभी सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर अगर ये हेडिंग जो है हमारी इसको मैं गेट करूँगा तो यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट हेडिंग और document dot क्वेरी सेलेक्टर और यहाँ पर करते हैं हेडिंग। ठीक है, तो हेडिंग को हमने यहाँ पर गेट कर दिया। अभी मैं चाहता हूँ कि हेडिंग के अंदर जो टेक्स्ट है उसको मुझे चेंज करना है। हेडिंग के अंदर अभी हमारे पास है JavaScript इज़ ऑसम, तो इसको अगर मुझे चेंज करना है तो सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पर करूँगा हेडिंग डॉट इनर HTML, ये प्रॉपर्टी हमें मिलती है और इसके अंदर अगर मैं लिखूँगा कोई भी स्ट्रिंग या HTML तो वो उसके अंदर जाके रिप्लेस होगा। तो यहाँ पर मैं करूँगा, देखिए वेब डेव इज़ ऑसम, तो इसको मैं सेव करूँगा अभी और यहाँ पर चलते हैं हमारे ब्राउज़र के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि वेब डेव इज़ ऑसम, तो हमने यहाँ पे इसका जो टेक्स्ट है वो JavaScript इज़ ऑसम था, उसको हमने चेंज करके क्या किया, वेब डेव इज़ ऑसम. और इसी तरह से अगर मैं चाहता हूँ कि उसका कलर मुझे चेंज करना है तो वो भी हम कर सकते हैं, हेडिंग और इसके ऊपर इस एलिमेंट का अगर मुझे CSS चेंज करना है तो वो हम JavaScript की मदद से कर सकते हैं। यहाँ पर उसकी जो स्टाइल है वो मैं चेंज करूँगा, तो यहाँ पर स्टाइल डॉट और उसके बाद मुझे लिखना है कलर, जो CSS की प्रॉपर्टी है कलर, वो मैं करूँगा और यहाँ पर करते हैं रेड। सेव करेंगे तो आप देख सकते हो वेब डेव इज़ ऑसम. अभी इसका अगर मुझे फॉन्ट चेंज करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर अगर करता हूँ मैं हेडिंग डॉट स्टाइल, देखिए कोई भी CSS हमें चेंज करनी है तो सबसे पहले स्टाइल प्रॉपर्टी को हमें कॉल करना है और उसके बाद जो भी CSS हमारी प्रॉपर्टी है वो लिखनी है। तो फॉन्ट साइज़ के लिए हम बेसिकली CSS के अंदर कुछ इस तरह से लिखते हैं फॉन्ट साइज़, लेकिन JavaScript के अंदर ये जो डैश है यहाँ पर अलाउ नहीं है। तो इस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, यहाँ पर कैमल केस यूज़ करेंगे। तो डैश की जगह मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एस बड़ा कर दूंगा और इस तरह से लिखूंगा। और अभी मैं करता हूँ यहाँ पर 100 पिक्सल, सेव करते हैं और यहाँ पर देखते हैं तो ये देखिए वेब डेव इज़ ऑसम, ये बड़ा हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप देख सकते हो कि किसी भी एलिमेंट का आप यहाँ पे जो स्टाइल है वो चेंज कर सकते हो, उसका टेक्स्ट चेंज कर सकते हो और चाहे तो आप इसके ऊपर क्लास भी ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपली क्या करना है, हमें यहाँ पर करना है हेडिंग डॉट और इसके ऊपर और एक हमें प्रॉपर्टी मिलती है वो है क्लास लिस्ट और इसके अंदर हमें लिखना है ऐड। ये बेसिकली मेथड होगी और इसके अंदर आपको जो क्लास ऐड करना है उस एलिमेंट के ऊपर वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो मैं यहाँ पर करूँगा टाइटल। अभी यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमारे पास एक ही क्लास है, वो है हेडिंग। और अभी मैं अगर सेव करूँगा इसको और ब्राउज़र में एलिमेंट्स के अंदर अगर देखते हैं तो ये देखिए डिव, डिव के अंदर ये एच वन है हमारा और यहाँ पर देख सकते हो हेडिंग के साथ में अभी टाइटल क्लास भी इसको अप्लाई हो चुका है। अभी यहाँ पर अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो हेडिंग क्लास है वो मुझे नहीं चाहिए तो वो भी मैं उसको निकाल सकता हूँ। कैसे निकालना है, सिंपली आप यहाँ पे करो हेडिंग डॉट क्लास लिस्ट और यहाँ पर करना है रिमूव।
और रिमूव करेंगे कौन सा, जो हेडिंग क्लास है उसको मैं रिमूव करूँगा। सेव करते हैं और यहाँ पर अगर देखेंगे तो एच वन के अंदर अभी सिर्फ मुझे टाइटल क्लास दिख रहा है क्योंकि वो हेडिंग क्लास हमने यहाँ पर निकाल दिया है। तो आप देख सकते हो कि ये कितना पावरफुल है और किसी भी एलिमेंट को, डॉक्यूमेंट के अंदर कोई भी एलिमेंट है तो उसके साथ हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। ओके, तो ये हुआ हमारा बेसिक मैनिपुलेशन। अभी यहाँ पर एक स्टेप ऊपर जाते हैं और थोड़ा सा एडवांस मैनिपुलेशन जो है वो देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि अगर हमें कोई भी नोड क्रिएट करना है, कोई भी एलिमेंट, यहाँ यहाँ पर आप अगर देखोगे तो ये एलिमेंट्स हमने खुद लिखे हैं, लेकिन मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि कोई एक नया टैग क्रिएट करके मैं इसके अंदर अपेंड करना चाहता हूँ। ठीक है, फिलहाल के लिए यहाँ से मैं एच वन और ये दोनों जो हेडिंग्स है वो वो मैं निकाल दे रहा हूँ। ठीक है, अभी मैं चाहता हूँ कि पेरेंट के अंदर मुझे एक एच वन डालना है। ठीक है, तो वो भी मैं JavaScript की मदद से कर सकता हूँ। यहाँ पर मुझे इस तरह से लिखने की ज़रूरत नहीं। अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आता हूँ और सबसे पहले लिखते हैं कि क्रिएट एलिमेंट्स। ठीक है, क्रिएट हम जो एलिमेंट्स है वो क्रिएट करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट हेडिंग, एक वेरिएबल बनाते हैं और यहाँ पर लिखूंगा मैं डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट। ये मेथड हमें मिलती है और इसके अंदर आपको टैग का नाम देना है कि कौन सा एलिमेंट आप क्रिएट करना चाहते हो। मैं चाहता हूँ कि एच वन यहाँ पर हमें क्रिएट करना है, तो मैं इसको इस तरह से क्रिएट कर सकता हूँ। अभी इसको अगर लॉग करके आपको दिखाता हूँ, देखिए कंसोल डॉट लॉग डॉट लॉग और यहाँ पर करते हैं हेडिंग, सेव करते हैं और ब्राउज़र में अगर देखेंगे कंसोल के अंदर तो यहाँ पर एच वन हमें दिखेगा, लेकिन इसके अंदर हमें कुछ नहीं दिख रहा है। एलिमेंट्स के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर भी हमें वो एच वन दिखेगा नहीं। क्यों नहीं दिखेगा? क्योंकि हमने जो हमारा एलिमेंट है उसको क्रिएट तो कर लिया, लेकिन अभी तक ये हमारे डॉम का पार्ट नहीं है, क्योंकि हमने अभी तक इसको हमारे डॉम के अंदर ऐड नहीं किया है। तो अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले इसके अंदर कुछ टेक्स्ट ऐड करते हैं इस हेडिंग के अंदर। तो यहाँ पर मैं करूँगा हेडिंग और बिल्कुल उसी तरह से इनर एच टी एम एल में यहाँ पर लिखूँगा और यहाँ पर करते हैं देखिए JavaScript, देखिए JavaScript is awesome. ठीक है, ये टेक्स्ट मैंने इसके अंदर डाल दिया और अभी मुझे क्या करना है, हमारा टेक्स्ट भी आ गया। देखिए इसके अंदर देखेंगे अगर कंसोल के अंदर तो अभी एच वन हमें दिखेगा JavaScript is awesome. मैं क्या करूँगा, अभी इसको हमें अपेंड करना है, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये जो पेरेंट हमारा डिव है इसके अंदर मुझे अगर डालना है इसको, तो सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस डिव को गेट करना होगा जिसके अंदर हमें इसको डालना है। तो वो भी हम कर सकते हैं, यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट पेरेंट और डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर और यहाँ पर करते हैं पेरेंट क्लास। ठीक है, पेरेंट को हमने गेट कर दिया। अभी हम पेरेंट के अंदर क्या करेंगे, पेरेंट डॉट, इसके ऊपर एक मेथड आती है वो है अपेंड। देखिए अपेंड चाइल्ड, और इसके अंदर मुझे क्या करना है, ये जो हेडिंग हमने बनाई है इसको मैं पास करूँगा इस तरह से। और अभी अगर मैं इसको सेव करता हूँ और ब्राउज़र में चलते हैं तो आप अभी हमारे डॉम के अंदर देख सकोगे JavaScript इज़ ऑसम। देखिए ये हमें यहाँ पर मिल रहा है JavaScript. और अगर एलिमेंट्स अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें पेरेंट डिव के अंदर ये एच वन दिखेगा, JavaScript इज़ ऑसम। तो अभी आप देख सकते हो कि ये पूरा हमने किया JavaScript की मदद से, यहाँ पर हमारे एच टी एम एल के अंदर हमने वो लिखा नहीं था। ठीक है, तो इस तरह से आप कोई भी कस्टम जो एलिमेंट है वो क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर एच वन क्रिएट कर सकते हो, यहाँ पर इमेज क्रिएट कर सकते हो, जितने भी एच टी एम एल के टैग्स है वो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। अभी अगर आपको इस हेडिंग को अगर कोई क्लास ऐड करना है तो हमने ये देखा है इस तरह से आप कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर मैं करता हूँ heading dot class list dot add title. अभी अगर सेव करूँगा और यहाँ पर अगर देखेंगे तो इस एच वन को अभी एक क्लास भी है टाइटल। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्लासेस भी ऐड कर सकते हो, आईडी ऐड कर सकते हो, एट्रीब्यूट्स ऐड कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आप इसके अंदर आप कर सकते हो। ओके, तो इस तरह से हम जो हमारे एलिमेंट्स है वो क्रिएट करते हैं। अभी ये अपेंड चाइल्ड जो है ये क्या करता है, किसी भी चीज़ को अपेंड करता है। अपेंड करता है मतलब उसके अंदर डालता है उसके लास्ट में। ठीक है, अभी अगर यहाँ पर मैं और एक क्रिएट करता हूँ, देखिए यहाँ पर और एक क्रिएट करते हैं और ये एच थ्री करते हैं इसको। ठीक है, अभी और एक एलिमेंट मैंने क्रिएट कर दिया और इसको नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं, सब हेडिंग नाम देते हैं इसको। और ये एच थ्री मैंने क्रिएट कर दिया और इसके अंदर कुछ टेक्स्ट डालते हैं। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा, देखिए एच थ्री है ये, तो यहाँ पर करते हैं वेब डेव इज़ ऑसम. और अभी मैं क्या करूँगा, इसको मैं ये जो हमारा पेरेंट डिव है इसके अंदर मैं अपेंड करूँगा। तो इस तरह से देखिए पेरेंट अपेंड चाइल्ड और इसके अंदर ये सब हेडिंग अभी मुझे डालना है। और यहाँ पर और एक रहा, ये देखिए ये हेडिंग इस तरह से होना चाहिए। अभी अगर मैं इसको सेव करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हो वेब डेव इज़ ऑसम और एच वन और उसके बाद ये एच थ्री हमें मिला है।
ये क्यों हुआ? क्योंकि हम यहाँ पर अपेंड चाइल्ड जो मेथड है वो यूज़ कर रहे हैं और ये क्या करती है, ये इसके लास्ट में इसको अपेंड करती है। अभी अगर हम चाहते हैं कि इसको अपेंड हमें नहीं करना है, हमें किसी एलिमेंट से पहले इसको डालना है। फॉर एग्जांपल ये जो हेडिंग है एच वन, इससे पहले अगर इसको हमें डालना है तो वो भी हम यहाँ पर कर सकते हैं। तो उसके लिए भी मेथड आती है और वो मेथड है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। देखिए सबसे पहले तो हमें पेरेंट के ऊपर नहीं करना है, मैं चाहता हूँ ये जो हेडिंग हमारी है इससे पहले अगर हमें डालना है तो मैं यहाँ पर लिखूँगा हेडिंग और अपेंड चाइल्ड की जगह मैं लिखूँगा, यहाँ पर लिखते हैं इंसर्ट एडजेसेंट एलिमेंट। और ये जो मेथड है इसके अंदर कुछ ऑप्शंस हमें मिलते हैं। सबसे पहले तो पोजीशन आपको लिखनी है कहाँ पे इसको डालना है और उसके बाद कौन सा एलिमेंट आपको इंसर्ट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं एम्प्टी स्ट्रिंग लिखूंगा, अभी थोड़ी देर में मैं हम यहाँ पर पास करेंगे कि क्या ऑप्शंस है। और यहाँ पर एलिमेंट हमें डालना है तो सब हेडिंग मुझे डालनी है हेडिंग के पहले। तो जल्दी से अगर डॉक्यूमेंटेशन में चलते हैं इसके, तो यहाँ पर करते हैं इंसर्ट एडजेसेंट एलिमेंट MDN। तो यहाँ पर खुलेगा, देखिए इसको हम ओपन करेंगे। ये MDN के ऊपर प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन इसका होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हमारे पास है, बिफोर बिगिन, तो before the target element itself, और उसके बाद after begin, before end, after end. तो हमें ये यहाँ पर हमें डालना है, देखिए बिफोर एंडिंग, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बिफोर एंडिंग जो है ये हमें चाहिए, और अगर बाद में आपको डालना है तो आप आफ्टर एंड जो है वो यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसको जल्दी से कॉपी करता हूँ और यहाँ पर जो है वो पोजीशन जो हमारी है वो डालता हूँ बिफोर बिगिन। अभी अगर इसको सेव करते हैं और ब्राउज़र में अगर चलते हैं तो आप यहाँ पर अभी देख सकते हो ये सब हेडिंग जो है ये इससे पहले आ गया। और पेरेंट के अंदर देखेंगे तो देखिए पहले एच थ्री है और बाद में एच वन है। ठीक है, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, इसको ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर आफ्टर एंड जो था देखिए उसको भी डाल के देखते हैं। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा और आफ्टर एंड सेव करते हैं। और अभी अगर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एच वन पहले है और उसके बाद एच थ्री है। तो ये भी आपके पास पूरा कंट्रोल है कि कहाँ पर आपको एलिमेंट को इंसर्ट करना है। तो इसके अंदर बेसिकली हमने दो मेथड्स देखी। पहली है अपेंड चाइल्ड जो कि लास्ट में एलिमेंट ऐड करता है या फिर अपेंड करता है उसको, और जो दूसरी है ये है ये वाली इंसर्ट एडजेसेंट एलिमेंट जो कि हम यहाँ पर डिसाइड करते हैं कि कहाँ पर हमें इसको इंसर्ट करना है। ओके, तो इस तरह से बेसिकली हम कोई भी एलिमेंट को हम इंसर्ट कर सकते हैं। तो इसको मैं अभी कमेंट करता हूँ और इसके बाद हमें बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखना है इसके अंदर, वो है DOM events. ठीक है, तो डॉम यहाँ पर करते हैं DOM events. अभी ये DOM events बेसिकली क्या होते हैं, देखिए हमारे वेब पेज के ऊपर बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं और यहाँ पर बहुत सारी एक्शंस हम लेते हैं, जैसे कि क्लिक करना, कोई एलिमेंट के ऊपर क्लिक किया, या फिर यहाँ पर बटन अगर है वो भी एक एलिमेंट है तो उसके ऊपर क्लिक किया तो वो जो क्लिक है वो एक इवेंट हो गई, क्लिक इवेंट, जो कि ब्राउज़र हमें देता है और उसको हम हैंडल कर सकते हैं बेसिकली। जैसे कि अगर बटन के ऊपर क्लिक हुआ है तो उसके बाद अगर हमें कुछ यहाँ पर आ, करना है क्लिक के बाद, जैसे कि डेटा सेंड करना है या फिर कोई स्टाइल चेंज करनी है तो वो भी आप कर सकते हो, तो वो क्लिक इवेंट होती है, ठीक है। इसी तरह से बहुत सारी इवेंट्स होती है। अगर इसके डॉक्यूमेंटेशन के अंदर हम देखेंगे तो यहाँ पर मैं जल्दी से ओपन करता हूँ, तो ये देखिए इवेंट रेफरेंस जो है, और इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हो। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर थाउजेंड्स ऑफ इवेंट्स है, बहुत सारी इवेंट्स है। देखिए पूरी लिस्ट है, नीचे अगर चलते हैं तो बहुत सारी लिस्ट है। देखिए यहाँ पर और, और भी यहाँ पर स्टार्ट हुई इवेंट लिस्टिंग। देखिए क्या क्या है डॉक्यूमेंट के ऊपर, क्या क्या इवेंट्स यहाँ पर आती है, जैसे स्क्रॉल इवेंट हो गई या फिर की अप इवेंट यहाँ पर है, मतलब कीबोर्ड के ऊपर अगर कोई की आप प्रेस करते हो तो वो इवेंट भी आप हैंडल कर सकते हो। पेस्ट इवेंट हो गई, देखिए पूरी लिस्ट आप यहाँ पर जाके देख सकते हो। ये देखिए ब्लर इवेंट, ये हमारे इनपुट बॉक्स के ऊपर होती है। ये देखिए क्लिक इवेंट जो हमें अभी देखनी है। और इसी तरह से बहुत सारे, देखिए माउस मूव है, मतलब ये माउस जो मूव हो रहा है, ये मूव हो रहा है तो उसकी भी इवेंट हमें मिलती है। माउस मूव होने के बाद अगर कुछ हमें एक्शन लेनी है तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है, माउस मूव जो है उसको यूज़ करके। और देखिए पूरी लिस्ट है, यहाँ पर जाके आप देख लीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे क्लिक इवेंट को कैसे हम हैंडल कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करूँगा मैं, index.html के अंदर यहाँ पर आते हैं और एक बटन क्रिएट करते हैं, ठीक है। बटन क्रिएट करेंगे और यहाँ पर लिखते हैं क्लिक मी, और यहाँ पर एक h1 मैं क्रिएट करूँगा और करते हैं वही करते हैं JavaScript is awesome, ठीक है। और यहाँ पर जल्दी से मैं इसको एक आईडी देता हूँ, आईडी देते हैं, ठीक है। देखिए आईडी देते हैं हेडिंग, सेव करेंगे और ये जो बटन है इसके ऊपर क्लिक होने के बाद मुझे क्या करना है, इस ये जो हमारी हेडिंग है इसका कलर चेंज करना है।
तो वो कैसे मैं कर सकता हूँ? तो उसके लिए हम इवेंट्स यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी मैं इसको एक आईडी देता हूँ और इसको करते हैं बी टी एन, ठीक है। अभी ये जो दोनों एलिमेंट्स है इसको हमें, इसको तो हमें मैनिपुलेट करना है, इसका कलर चेंज करना है, और ये जो है इसके ऊपर हमें इवेंट को लिसन करना है। तो सबसे पहले दोनों एलिमेंट्स को हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो सिलेक्ट कैसे करना है ये ऑलरेडी हमने देखा है। सबसे पहले बटन को सिलेक्ट करते हैं और बाय द वे ये जो कॉन्स्ट बटन मैंने यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर आप कुछ भी इसको नाम दे सकते हो, ये एक सिंपल वेरिएबल है, ठीक है। एलिमेंट्स को हम अगर सिलेक्ट करते हैं तो उसको स्टोर करने के लिए ये वेरिएबल हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं जल्दी से इसको गेट करता हूँ। देखिए डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, और यहाँ पर करते हैं, इसको हमने आईडी दी है बी टी एन, तो उसका यूज़ करेंगे। तो हैश बी टी एन यहाँ पर लिखूँगा और इसी तरह से यहाँ पर जो दूसरा है वो यहाँ पर है, क्या है, आ, हेडिंग है हमारी, हेडिंग, उसको भी आईडी हमने दी है, तो हेडिंग मैं यहाँ पर लिखूँगा। और देखते हैं इसके बाद यहाँ पर मुझे क्या करना है, थोड़ा सा ये जो आईडी है हमारी, देखिए हेडिंग आईडी हमने दी है, तो दोनों एलिमेंट्स को हमने यहाँ पर गेट कर लिया। अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर बी टी एन, सॉरी ये बटन जो है इस एलिमेंट के ऊपर मैं इवेंट लिसनर ऐड करूँगा। इवेंट लिसनर मतलब क्या होता है बेसिकली, अगर वो पर्टिकुलर इवेंट अगर हो जाती है तो मैं सिंपली यहाँ पर बताऊँगा कि ये जो फंक्शन है या फिर ये जो कोड ब्लॉक है वो रन करो। तो उसके लिए मुझे addeventlistener नाम की एक मेथड आती है और इस मेथड के अंदर मुझे क्या करना होता है, बेसिकली तीन पैरामीटर्स होते हैं, लेकिन हम इसके अंदर दो ही पैरामीटर्स देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है, तीसरा ऑप्शनल होता है, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कि कौन सी ये इवेंट है, ठीक है। देखिए इस तरह से मुझे लिखना है और इसके अंदर स्ट्रिंग आपको देनी है क्लिक। तो यहाँ पर हम क्लिक इवेंट को लिसन कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप वो जो लिस्ट आपने देखी थी उसके अंदर माउस मूव था या फिर की अप था, तो आपको यहाँ पर वो लिखना होता है कि कौन सी इवेंट आप हैंडल कर रहे हो। तो क्लिक इवेंट मैं हैंडल कर रहा हूँ और यहाँ पर जो सेकंड पैरामीटर है वो आपको एक फंक्शन देना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जल्दी से एक फंक्शन, इनलाइन फंक्शन यहाँ पर डालता हूँ, एनोनिमस फंक्शन है, इसका कोई नाम नहीं है, इस तरह से। और अभी इसके अंदर मैं क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग करते हैं और यहाँ पर करते हैं बटन देखिए क्लिक्ड, यहाँ पर करते हैं बटन क्लिक्ड, और अभी मैं अगर सेव करता हूँ इसको और ब्राउज़र में चलते हैं, कंसोल ओपन करते हैं और अभी मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। देखिए तो जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर बटन क्लिक मुझे कंसोल के अंदर दिख रहा है। देखिए ओके, अभी यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर हमें जो भी इवेंट है उसका ऑब्जेक्ट मिल जाता है, जो भी इवेंट हुई है हमारी उसका ऑब्जेक्ट यहाँ पे मिल जाता है। तो उसके अंदर भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती है, वो भी बहुत बार यूज़ आती है। तो सबसे पहले यहाँ पर लॉक करके आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर हमें क्या मिलता है। सेव करेंगे और करता हूँ क्लिक, तो यहाँ पर आप देख सकते हो माउस इवेंट हमें यहाँ पर मिली है और इसके अंदर भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ है और मेथड्स है जो कि हमें बहुत बार यूज़फुल होती है अगर कुछ काम करना है तो। ठीक है, अभी इस सिचुएशन में हमें वो जो इवेंट है इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फ़िलहाल इसको रखते हैं यहाँ पर। ठीक है, मुझे क्या करना है, जो हमारी हेडिंग है उसका कलर चेंज करना है, तो वो हमने ऑलरेडी देखा है, हेडिंग डॉट स्टाइल, और उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर करते हैं कलर, और कलर मैं करूँगा पर्पल, और अभी सेव करते हैं और चलते हैं ब्राउज़र में, और अभी मैं करूँगा क्लिक, तो आप देख सकते हो ये जो कलर है ये पर्पल हो चुका है। ठीक है, और अगर इसका फॉन्ट मुझे बड़ा करना है क्लिक होने के बाद तो कर सकते हैं हेडिंग डॉट स्टाइल, और उसके बाद करना है फॉन्ट साइज, और यहाँ पर करते हैं 60 पिक्सल। सेव करेंगे और यहाँ पर अगर मैं करूँगा क्लिक तो आप देख सकते हो ये बड़ा भी हो गया और इसका जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है। ठीक है, तो इस तरह से जो इवेंट है उसको हम हैंडल करते हैं। ये addeventlistener जो मेथड है इसको हम यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये होती है DOM events. ऑलराइट, तो अभी हमने ये जो भी जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो देख ली है। अभी जल्दी से यहाँ पर प्रैक्टिकल एक दो प्रोजेक्ट्स करते हैं तो ये हमें अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो अभी उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले तो मेरे पास बेसिकली जो बल्ब ऑन करने का और ऑफ करने का जो है वो हम यहाँ पर बनाने वाले हैं, और इसके लिए टोटल जितना भी हमें यहाँ पर हमने यहाँ पर सीखा है तो उसको हम यूज़ करेंगे। तो बेसिकली हमारे पास क्या होगा, हमारे वेब पेज के ऊपर एक बल्ब होगा जो कि ऑफ होगा, और क्लिक बटन के ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो उसको मुझे ऑन करना है। ठीक है, और बाय the way ये जो एग्जांपल है ये मैंने लिया है डब्ल्यू डब्ल्यू थ्री स्कूल की वेबसाइट से, तो वहाँ पर भी ये आपको मिलेगा, आप वहाँ पर जाके भी इसको एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो अभी मेरे पास क्या है, यहाँ पर दो इमेजेस है, ये बल्ब ऑफ डॉट जिफ है और ये बल्ब ऑन डॉट जिफ है। इसको अगर मैं ओपन करके दिखाऊंगा तो ये देखिए ये ऑफ वाला बल्ब है और ये ऑन होने के बाद ये येलो टाइप का कुछ दिखता है। तो अभी मैं क्या करूँगा, जल्दी से यहाँ पर एच के अंदर आता हूँ और ये जो पेरेंट जो हमने किया था इसको मैं डिलीट करता हूँ और यहाँ पर जल्दी से मैं जो हमारे हमारा जो बल्ब है सबसे पहले जो आ, ऑफ वाला है उसको मैं यहाँ पर करता हूँ। तो I M G tag open करेंगे और इसके अंदर मैं लिखूँगा बल्ब ऑफ डॉट जेफ और यहाँ पर करते हैं बल्ब ऑफ, ठीक है, अल्ट भी हमने दे दिया। और इसके नीचे मैं क्या करूँगा, एक बटन। सबसे पहले क्या करते हैं, इसको एक डिव के अंदर रखते हैं ताकि इसको स्टाइल करने में थोड़ा सा आसान हो जाए। और यहाँ पर करते हैं बटन और इसके अंदर लिखते हैं टर्न ऑन। अभी इसको मैं सेव करता हूँ और एक बार यहाँ पर देखते हैं तो ये देखिए ये बल्ब हमें दिख रहा है और ये टर्न ऑन यहाँ पर है। तो इसको थोड़ा सा सेंटर में लाते हैं, थोड़ी सी स्टाइल इसको करते हैं। तो जल्दी से मैं यहाँ पर सी एस एस पेस्ट कर देता हूँ। ये सी एस एस है, हम यहाँ पर DOM manipulation सीख रहे हैं तो इसको हम थोड़ा सा इग्नोर करेंगे। ये बेसिकली मैं इसको क्या कर रहा हूँ, बल्ब को सेंटर कर रहा हूँ हमारे पेज के अंदर और जो बटन की विड्थ है वो हंड्रेड पिक्सल कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी ये कुछ इस तरह से हमें दिखेगा, ठीक है। ये बल्ब और यहाँ पर ये बटन है। अभी हमें क्या करना है, ये बटन क्लिक होने के बाद ये जो बल्ब है वो हमारा येलो होना चाहिए। मतलब कैसे, यहाँ पर अगर देखेंगे, देखिए हमारे पास दूसरा बल्ब है वो है bulb on dot gif. Save करेंगे तो ये देखिए ये येलो हमें दिख रहा है। तो सिंपली हमें क्या करना है, ये जो एस आर सी जो है इसका सोर्स हमें चेंज करना है। यहाँ पर बल्ब ऑन करना है या फिर इसकी जगह हमें बल्ब ऑफ करना है। ये सोर्स हम बस चेंज करेंगे JavaScript की मदद से, तो हमारा जो टर्न ऑन और ऑफ का है वो काम हो जाएगा। तो चलिए इसको इम्प्लीमेंट करते हैं और देखते हैं हमें क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले हमें कुछ चीज़ों को गेट करना होगा। ये जो इमेज है हमारी बल्ब, इसको गेट करते हैं और उसके बाद हमें ये बटन के ऊपर इवेंट जो क्लिक इवेंट है वो डालनी है, तो वो बटन भी हमें चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको आईडी देते हैं, देखिए आईडी देते हैं, तो मैं करूँगा इसको बल्ब आईडी देता हूँ, ठीक है। और जो बटन है यहाँ पर भी कुछ आईडी देते हैं, तो यहाँ पर इसको करते हैं बल्ब स्विच, ठीक है। अभी क्या करूँगा, दोनों को गेट करते हैं, तो यहाँ पर आते हैं और देखिए यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट बटन या फिर बल्ब स्विच, इसको नाम देते हैं बल्ब स्विच। और अभी क्या करते हैं, यहाँ पर document.queryselector और यहाँ पर करते हैं, ये क्या है, आईडी है, तो मैं यहाँ पर हैश लगाऊंगा बल्ब और स्विच, ठीक है। और इसी तरह से मैं क्या करूँगा, जो दूसरा वाला है वो है हमारी इमेज जो खुद बल्ब है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने कर दिया और यहाँ पर इसकी जगह मुझे बस लिखना है बल्ब, क्योंकि वही आईडी है। यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, देखिए इसकी आईडी बल्ब है और इसकी बल्ब स्विच है, तो दोनों को हमने यहाँ पर गेट कर लिया है। अभी हमें हमारा नेक्स्ट काम क्या है, ये जो बल्ब स्विच है इसके ऊपर इवेंट लिसनर डालना है। तो बल्ब स्विच, और अभी अभी हमने देखा है addeventlistener हमें करना है और इसके अंदर सबसे पहले तो लिखना है क्लिक इवेंट और इसके अंदर एक फंक्शन आपको पास करनी है। देखिए इस तरह से फंक्शन, और क्लिक होने के बाद ये फंक्शन हमारी रन होने वाली है, तो इसके अंदर जो भी कोड हम लिखेंगे वो रन हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, चेक करूँगा if bulb dot S R C. देखिए इससे पहले तो मैं आपको एक काम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग करता हूँ और जो हमारा बल्ब है यहाँ पर, ये बल्ब इमेज जो हमारी है, इसके ऊपर ये इमेज टैग है, तो इसकी जो एस आर सी है, देखिए ये इमेज टैग है, तो एस आर सी एक उसकी प्रॉपर्टी हो गई। अगर इसके अंदर मैं करता हूँ बल्ब डॉट एस आर सी, तो यहाँ पर देखिए कंसोल के अंदर अगर देखेंगे क्लिक करने के बाद, तो आप देख सकते हो यहाँ पर बल्ब ऑन डॉट जिप मुझे दिख रहा है और ये हमारा सर्वर का एड्रेस, जहाँ पर भी ये हमारा एड्रेस, ये यू आर एल है, ठीक है। तो एस आर सी के अंदर हमें क्या मिल रहा है, हमारा सोर्स मिल रहा है और उसी सोर्स को हम चेंज करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले लिखते हैं बल्ब डॉट एस आर सी और इसको मैं चेंज करूँगा और इसको यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं क्या करूँगा, बल्ब ऑफ, ठीक है। जो दूसरी इमेज है हमारे पास, ये देखिए बल्ब, सॉरी ऑन हमें करना है, तो बल्ब ऑन डॉट जिफ इस तरह से मैं लिखूँगा। और अगर सेव करता हूँ अभी, और देखिए यहाँ पर हमने क्या किया था, ये ऑन किया था, इसको बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रखते हैं। देखिए ये ऑफ है, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो ये येलो हो चुका है और ये ऑन हो चुका है। हमने क्या किया, बस उसका जो एस आर सी है वो चेंज कर दिया, मतलब उसकी इमेज हमने चेंज की। लेकिन अभी अगर मैं फिर से इसको क्लिक करता हूँ तो ये ऑफ नहीं हो रहा है।
तो बेसिकली हमें इसको टॉगल करना है। तो सबसे पहले मैं चेक करूँगा यहाँ पर इफ़ कंडीशन में यूज़ करूँगा इफ़, और इसके अंदर चेक करते हैं देखिए बल्ब डॉट एस आर सी, और इसके ऊपर एक मेथड आती है वो है मैच। तो बेसिकली स्ट्रिंग मैच कर रहे हैं हम। तो एस आर सी जो है वो हमारा रहेगा कुछ इस तरह से, बल्ब ऑन या फिर रहेगा बल्ब ऑफ। तो उसके अंदर हम ऑन है या ऑफ है वो चेक करेंगे। तो सिंपली यहाँ पर चेक करूँगा ऑफ। अगर हमारे एस आर सी के अंदर ऑफ वर्ड है, यहाँ पर अगर आप देखोगे ये देखिए ऑफ यहाँ पर है, तो इसका मतलब क्या है, हमारी जो करंट इमेज है वो ऑफ बल्ब वाली है, मतलब बल्ब हमारा ऑफ है। तो इस सिचुएशन में मैं, मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसका जो सोर्स है वो क्या करूँगा, चेंज करूँगा और उसको ऑन वाली जो इमेज है वो यहाँ पर सेट करूँगा। नहीं तो एल्स, इसका मतलब हमारा बल्ब ऑलरेडी ऑन है। अगर ये ऑफ हमारे सोर्स के अंदर नहीं है, इसका मतलब ये बल्ब ऑन वाली जो इमेज है अभी करंटली है। तो मैं क्या करूँगा, इसको उल्टा करूँगा, देखिए उल्टा, और ऑन की जगह मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ऑफ लिखूँगा। ठीक है, अभी अगर मैं यहाँ पर सेव करता हूँ इसको और करते हैं क्लिक, तो आप देख सकते हो ये ऑन हो चुका है, और फिर से करते हैं क्लिक तो ये ऑफ हो चुका है। तो देखिए ये बल्ब ऑन और ऑफ का जो काम है हमारा हो रहा है। अभी और एक काम हमें करना है, जैसे ये बल्ब ऑफ है तो यहाँ पर टर्न ऑन आना चाहिए, और फिर से मैं क्लिक करूँगा तो बल्ब ऑन हो गया। तो यहाँ पर ऑन की जगह मुझे आना चाहिए टर्न ऑफ। तो वो भी हम कर सकते हैं, ये ऑलरेडी हमने सीखा है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, देखिए जो हमारा बटन है यहाँ पर मैं लिखूँगा, बटन क्या है हमारा, बल्ब स्विच, तो इसको मैं यहाँ पर लिखूँगा। और इसके अंदर का टेक्स्ट अगर हमें चेंज करना है तो इनर एच टी एम एल आप यूज़ कर सकते हो। और इसके अंदर हमें क्या लिखना है, यहाँ पर हम बल्ब ऑन कर रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पे होना चाहिए टर्न ऑफ, क्योंकि बल्ब ऑन होने के बाद बटन के ऊपर होना चाहिए टर्न ऑफ। ठीक है, और यहाँ पर नीचे क्या करते हैं, नहीं तो उल्टा उल्टा करते हैं क्या, यहाँ पर करते हैं ऑन। सेव करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो टर्न ऑन है। अगर मैं करता हूँ क्लिक तो हमारा बल्ब है वो ऑन हो चुका है, लेकिन ये जो टेक्स्ट है हमारा ये हुआ है टर्न ऑफ, और फिर से करेंगे तो टर्न ऑन। देखिए अभी बटन का टेक्स्ट भी चेंज हो रहा है और हमारा बल्ब भी यहाँ पर ऑन ऑफ हो रहा है। तो आप देख सकते हो कि ये सिंपल सा ये एक आप प्रोजेक्ट इसको बोल सकते हो, और ये सारी चीज़ें हमने की है जितना भी हमने यहाँ पर ऊपर सीखा था। तो यहाँ पर बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, हमारे डॉम को हम मैनिपुलेट कर रहे हैं। ओके, अभी ये एक प्रोजेक्ट हमारा हो गया। अभी जो नेक्स्ट वाला जो प्रोजेक्ट है वो और भी इंटरेस्टिंग है। अभी मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पर देखिए, अभी मैं इसको ये जो डिव है इसको मैं कमेंट करता हूँ और अभी ये ब्लैंक हमें दिखेगा। यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऑनलाइन एपीआईज यूज़ करेंगे और कुछ इमेजेस मैं वहाँ से गेट करूँगा और यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमारे वेब पेज के अंदर उसको दिखाएंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पर ऑनलाइन एपीआईज यूज़ करने वाले हैं, वो है जेसन प्लेस होल्डर। तो JSON placeholder basically fake APIs होते हैं। अगर हमें टेस्टिंग पर्पज़ के लिए कोई एपीआईज, कोई डेटा अगर हमारे सर्वर से चाहिए तो ये हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर बेसिकली एक एरे है, एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स। तो हमारे पास ये जो एल्बम वन के फ़ोटोज़ हैं वो हमारे पास यहाँ पर लिस्ट हमें मिल रही है, जिसके अंदर यूआरएल है जो कि इमेज का यूआरएल है, और यहाँ पर टाइटल भी है, थंबनेल यूआरएल भी है। तो हम क्या करने वाले हैं, हमारे वेब पेज के अंदर ये जो यूआरएल है इसको हम दिखाएंगे, मतलब इमेज दिखाएंगे, और ये जो टाइटल है उसको भी दिखाएंगे। तो इसको कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले चलते हैं हमारे यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक डिव बनाऊँगा, ठीक है, और डिव को नाम देते हैं या फिर क्या यहाँ पर आईडी देते हैं रूट, ठीक है। आप इसको कुछ भी दे सकते हो। तो जो भी लिस्ट हमें मिलेगी यहाँ से, हम इस डिव के अंदर हम इसको अपेंड करने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी से चलते हैं हमारे स्क्रिप्ट फाइल के अंदर और यहाँ पर सबसे पहले जो रूट डिव हमने बनाया इसको गेट करते हैं, क्योंकि उसके अंदर ही हमें डेटा डालना है। तो यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट रूट और डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, और ये आईडी है तो यहाँ पर हैश रूट में लिखूँगा, ठीक है। डिव हमें मिल गया। अभी हमें रिक्वेस्ट करनी है हमारे सर्वर पे, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर फेच एपीआईज यूज़ करूँगा। देखिए फेच रिक्वेस्ट हम ऐसे कर सकते हैं, ब्राउज़र के अंदर ये अवेलेबल होता है, इनबिल्ट होता है। कोई भी सर्वर रिक्वेस्ट आप, आपको अगर करनी है तो ये यूआरएल मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और इसके अंदर मैं पेस्ट करूँगा, ठीक है। और इसके बाद ये क्या करता है, हमें प्रॉमिस रिटर्न करता है, और प्रॉमिस अगर आपको पता नहीं तो इसके लास्ट वाला वीडियो जो है वो आप देख सकते हो, उसके अंदर हमने प्रॉमिस कैसे यूज़ करते हैं वो देखा है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली हमें रिस्पॉन्स मिल जाएगा और रिस्पॉन्स को हमें क्या करना है, जेसन के अंदर कन्वर्ट करना है। तो इसके ऊपर रेस डॉट जेसन मेथड में कॉल करूँगा और इसको नए लाइन पे लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा दिखने में अच्छा दिखे। और यहाँ पर ये रेस डॉट जेसन जो है ये भी एक प्रॉमिस रिटर्न करेगा, तो हम इसको यहाँ पर डेटा हमें मिल जाएगा, या फिर आप बोल सकते हो फोटोज़, ठीक है। आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हो। बेसिकली ये क्या है, एक फंक्शन है, एरो फंक्शन मैंने यहाँ पर बनाई है, देखिए एरो फंक्शन, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसके अंदर मैं क्या करूँगा, करते हैं रेंडर या फिर डिस्प्ले, डिस्प्ले इमेजेस, एक मेथड यहाँ पर कॉल करते हैं जो कि मेथड हमारे पास अभी तक नहीं है, इसको हमें क्रिएट करना है। तो थोड़ा सा ऊपर आते हैं और करते हैं फंक्शन डिस्प्ले इमेजेस, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, इमेजेस को रिसीव करेंगे जो कि हम या फिर फ़ोटोज़ भी आप इसको नाम दे सकते हो, जो भी सर्वर से हमें ये लिस्ट मिल रही है ये वाली, देखिए ये वाली, इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पर हमें वो मिल जाएगा, तो इसके अंदर डिस्प्ले इमेजेस के अंदर मैं पास कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर इसको भी नाम देते हैं, देखिए इमेजेस की जगह करते हैं फ़ोटोज़, और यहाँ पर मैं सबसे पहले तो लॉक करके आपको दिखाता हूँ फ़ोटोज़, ठीक है। सेव करते हैं और चलते हैं ब्राउज़र में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 50 इमेजेस हमें दिख रही है और ये एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स है, और एक ऑब्जेक्ट अगर हम ओपन करेंगे तो इसके अंदर थंबनेल यूआरएल, टाइटल और इमेज का यूआरएल, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। अभी मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये लोड होने पे डेटा फेच ना हो, मैं चाहता हूँ कि कोई बटन क्लिक करने के बाद हो। तो मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर एक बटन लगाता हूँ, बटन, और इसको करते हैं गेट इमेजेस, और यहाँ पर इसको हम सिलेक्ट करेंगे। कैसे सिलेक्ट करना है, सिंपल है। यहाँ पर मैं करता हूँ const btn document dot query selector, और यहाँ पर टैग यूज़ करेंगे, ठीक है। टैग का यूज़ करके भी हम इसको गेट कर सकते हैं, और हमारे पेज के अंदर एक ही बटन है तो जो पहला बटन मिलेगा उसको ये गेट करेगा। अभी मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा यहाँ पर इसको नीचे लेते हैं, बटन के ऊपर क्लिक होने के बाद हमें इमेजेस गेट करनी है, राइट। तो ये ऑलरेडी हमने देखा है, हमें addeventlistener लगाना है जो कि है क्लिक, ठीक है। ये देखिए क्लिक हमने लगाया और उसके बाद हमें देना होता है एक कॉल बैक, ठीक है। तो क्लिक होने के बाद ये फंक्शन जो है ये रन होगी। तो अभी इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसके अंदर इसको मैं रखूँगा ये फेच वाला जो है। तो जैसे हम बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डेटा हमें फेच हो जाएगा, और ये जो फंक्शन है इसको मैं थोड़ा सा ऊपर रखता हूँ, ठीक है, इस तरह से। देखिए अभी जैसे बटन के ऊपर क्लिक हो जाएगा ये डेटा हमें सर्वर से मिलेगा और हम इस डिस्प्ले इमेजेस जो फंक्शन है इसको कॉल कर रहे हैं। सेव करके एक बार चेक करते हैं तो देखिए यहाँ पर अभी हमें एक काम करते हैं, ये जो हमने ये जो किया था बॉडी के ऊपर सेंटर किया था वो निकाल देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये गेट इमेजेस, और अगर इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो आप कंसोल के अंदर देख सकते हो सारा डेटा हमारे पास सर्वर से हमें मिल रहा है, ठीक है। अभी क्या करेंगे, इसको हमें यहाँ पर हमारे ब्राउज़र के अंदर दिखाना है। तो बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर आके सबसे पहले तो हमें आ, एक डिव क्रिएट करते हैं, क्योंकि ये डेटा एक एक ऑब्जेक्ट मतलब क्या है, एक कार्ड है ऐसा समझ लीजिए, ठीक है, एक बॉक्स। तो सबसे पहले तो बॉक्स क्रिएट करते हैं ताकि उस बॉक्स के अंदर इसको दिखाए, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, कॉन्स्ट यहाँ पर करते हैं कॉन्स्ट डिव डिव या फिर इसको नाम देते हैं कार्ड, ठीक है, आप कुछ भी इसको नाम दे सकते हो। और करेंगे डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट, जो कि ऑलरेडी हमने देखा है डिव, और उसके बाद उसको क्लास ऐड करते हैं कार्ड, ठीक है। तो card dot class list add, और इसको मैं क्या करूँगा, कार्ड नाम का क्लास ऐड करूँगा, ठीक है। तो फिर सीएसएस की मदद से इसको स्टाइल भी हम कर सकेंगे। अभी ये कार्ड हमारा बन गया, तो इस कार्ड के अंदर हमें क्या करना है, हमारी इमेज और ये टाइटल मुझे दिखाना है। तो मैं चाहता हूँ कि लेफ्ट साइड में हमारी इमेज आ जाए और राइट साइड में क्या आ जाए, हमारा टाइटल आ जाए। तो सबसे पहले इमेज को भी हमें क्रिएट करना होगा, या फिर फ़ोटो आप बोल सकते हो। फ़ोटो को मैं यहाँ पर क्रिएट करूँगा बिल्कुल उसी तरह से कॉन्स्ट, देखिए फ़ोटो, और यहाँ पर हमें करना है document dot create element element, और करते हैं ये आईएमजी होगी क्योंकि इमेज टैग होगा। और इसी तरह से जो टाइटल है उसको भी हम क्रिएट करते हैं यहाँ पर। तो जल्दी से मैं यहाँ पर करता हूँ टाइटल, और उसके बाद हमें क्या करना है यहाँ पर, आ, ओके ओप्स, ये यहाँ पर करते हैं, आ, क्या करते हैं यहाँ पर एच फोर क्रिएट करते हैं उसके लिए, टाइटल के लिए, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर फ़ोटो मैंने क्रिएट कर दिया और टाइटल क्रिएट कर दिया। अभी हमें और एक काम करना है, क्या काम करना है, बेसिकली यहाँ पर लूप हमें चलाना होगा। जितने भी हमारे फ़ोटोज़ हैं सबके लिए हमें ये एलिमेंट्स बनाने हैं, राइट, क्योंकि हमारे पास 50 आइटम्स है तो हमें 50 बार ये कोड रन करना पड़ेगा, 50 एलिमेंट्स हमें क्रिएट करने पड़ेंगे। ये कार्ड जो है ये भी 50 टाइम होगा और इमेज और टाइटल भी। तो मैं क्या करूँगा, और एक फंक्शन यहाँ पर बनाऊँगा। देखिए चीज़ों को हम सेपरेट करेंगे फंक्शन के अंदर। तो यहाँ पर करते हैं क्रिएट कार्ड, इसको नाम देते हैं, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, देखिए इसको मैं यहाँ पर डालूँगा इस तरह से क्रिएट कार्ड को, आ, या फिर क्या करते हैं, कार्ड नहीं क्रिएट आइटम देते हैं। मतलब इसके अंदर सिर्फ कार्ड नहीं, कार्ड भी क्रिएट हो रहा है, इमेज भी क्रिएट हो रही है, और वो जो टाइटल है वो भी क्रिएट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर कमेंट भी करते हैं तो आपको अच्छे से ये समझ में आ जाए। कार्ड, ये कार्ड क्रिएट कर दिया, एक डिव है बेसिकली, ये फ़ोटो हमने क्रिएट कर दी और यहाँ पर टाइटल, ठीक है, टाइटल। अभी इसके यहाँ पर फ़ोटोज़ हमें मिले तो जल्दी से मैं इसके ऊपर लूप करूँगा और लूप बेसिकली क्या होता है, जितने भी आइटम्स होते हैं हर एक के ऊपर वो ये इटरेट करेगा। फ़ोटोज़ डॉट फॉर ईच हम यहाँ पर यूज़ करेंगे और फॉर ईच क्या करता है, बेसिकली एक कॉलबैक यहाँ पर हमें देना होता है। ये एरो फंक्शन मैंने दी है, आप चाहो तो इसको इस तरह से जो नॉर्मल फंक्शन है देखिए वो भी आप दे सकते हो, ठीक है। नॉर्मल फंक्शन मैं रखूँगा यहाँ पर और यहाँ पर करंट फोटो हमें मिलेगा, जितना भी लूप हो रहा है हर एक इटरेशन पे जो एक ऑब्जेक्ट है वो हमें यहाँ पर मिलेगा। और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, ये जो हमारी क्रिएट आइटम जो फंक्शन है वो मैं इस लूप के अंदर डालूँगा, इसको कॉल करूँगा और उसके अंदर जो करंट फोटो है या फिर ऑब्जेक्ट है हमारा, इसको एक्चुअली मैंने फ़ोटो नाम नहीं देना चाहिए था, उसको आइटम नाम देना चाहिए था, क्योंकि ये एक ऑब्जेक्ट है, सिर्फ फ़ोटो नहीं है। देखिए यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये एक ऑब्जेक्ट है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर फ़ोटोज़ की जगह यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको नाम देते हैं आइटम्स, ठीक है। थोड़ा सा समझ में मतलब कंफ्यूजन नहीं होगा। और यहाँ पर आइटम्स पास करेंगे, फिर रिसीव आइटम्स करेंगे, लूप आइटम्स के ऊपर करेंगे और यहाँ पर फ़ोटो हमें नहीं रिसीव होगी, हमें वो ऑब्जेक्ट रिसीव हो रहा है, तो इसको आइटम देते हैं नाम और क्रिएट आइटम जो है उसके अंदर हम आइटम पास करेंगे, ठीक है। अभी ये ठीक है। अभी क्या होगा, जितने भी आइटम्स है जो कि हमारे 50 आने वाले हैं, यहाँ पर देखिए हमने देखे थे कंसोल के अंदर 50 आइटम्स है, तो ये लूप जो है ये 50 टाइम चलेगा और 50 टाइम ये क्रिएट आइटम जो है वो कॉल हो जाएगा और हर एक कॉल पे जो करंट आइटम है लूप के अंदर वो पास हो जाएगा। और फिर क्रिएट आइटम हर एक इटरेशन पे ये 50 बार रन होने वाला है, हर एक इटरेशन पे एक कार्ड जनरेट होगा, उसके बाद एक इमेज जनरेट होगी और एक एच फोर टैग जनरेट होगा, जिसके अंदर हम हमारा जो डेटा है यहाँ से देखिए क्रिएट आइटम को हम आइटम पास कर रहे हैं, हम यहाँ पर रिसीव करेंगे उसको। इसके अंदर जो डेटा है हर एक ऑब्जेक्ट के अंदर देखिए ये आईडी, टाइटल, यूआरएल, वो हम इसके अंदर डालेंगे। सबसे पहले इमेज का जो एसआरसी है तो यहाँ पर करते हैं देखिए फ़ोटो डॉट एस आर सी, वो हम सेट करेंगे जो भी हमारा आइटम है आइटम, और उसके अंदर कौन सी प्रॉपर्टी देखते हैं, ये देखिए यूआरएल है या फिर थंबनेल यूआरएल डालते हैं क्योंकि वो छोटा रहेगा, ठीक है, हमें बड़ी इमेज नहीं चाहिए, थंबनेल यूआरएल। तो ये डाल दिया। अभी टाइटल को भी डालते हैं, तो टाइटल डॉट इनर एचटीएमएल यहाँ पर डालेंगे, देखिए इनर एचटीएमएल, और यहाँ पर करते हैं आइटम डॉट टाइटल। यहाँ पर अगर देखेंगे तो देखिए टाइटल नाम की प्रॉपर्टी आपको दिखेगी, यहाँ पर देखिए टाइटल, वही हम इस टाइटल के अंदर सेट कर रहे हैं टेक्स्ट। ओके, अभी क्या करना है, सिंपली ये कार्ड हमें लेना है और कार्ड को क्या करेंगे, यहाँ पर कार्ड डॉट अपेंड चाइल्ड, जो कि हमने ऑलरेडी देखा है, इसके अंदर सबसे पहले क्या करेंगे, जो फोटो है हमारा इसको अपेंड करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, जो हमारा टाइटल है उसको अपेंड करेंगे। तो यहाँ पर फोटो की जगह भी करते हैं टाइटल। ओके, फोटो डाल दिया, टाइटल डाल दिया कार्ड के अंदर। अभी खुद कार्ड को भी हमें कहाँ पे तो अपेंड करना है, कहाँ पर अपेंड करना है, हमारा जो रूट डिव हमने बनाया था, देखिए ये वाला, इसके अंदर डालना है। तो उसी फंक्शन के अंदर इसके बाद आके मैं क्या करूँगा, यहाँ पर रूट जो है हमारा रूट डॉट अपेंड चाइल्ड मैं करूँगा इसको, और यहाँ पर क्या करते हैं, ये जो कार्ड है उसको मैं डालूँगा। कार्ड के अंदर ऑलरेडी हमने ये सारे आइटम्स अपेंड किए हैं और उस कार्ड को हम हमारे रूट के अंदर अपेंड कर रहे हैं। अभी अगर मैं इसको सेव करूँगा तो हमें ब्राउज़र के अंदर कुछ दिखना चाहिए। तो यहाँ पर चलते हैं और अभी मैं क्या करूँगा, गेट इमेजेस के ऊपर क्लिक करूँगा, गेट इमेजेस। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, और ये एक एरर है, फ़ोटोज़ इज़ नॉट डिफाइंड। कहाँ पे तो फ़ोटोज़ हमारे जो वेरिएबल था हमने वो रखा है, एक बार देख लेते हैं फ़ोटोज़ कहाँ पर बचा है। हाँ, ये कंसोल लॉग हो रहा है। सेव फिर से करते हैं गेट इमेजेस, तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये इमेज और ये title, image title, image title, total 50 जो हमारी इमेजेस है वो यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है। तो बेसिकली इस तरह से हम सर्वर से डेटा फेच कर सकते हैं और DOM manipulation का यूज़ करके हम हमारे ब्राउज़र के अंदर उसको डिस्प्ले करा सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट, तो यही है बेसिकली DOM manipulation, और आपको इससे ज़्यादा जानने की बिल्कुल अभी ज़रूरत नहीं है। अगर इतना आपको आता है तो आप अच्छे-अच्छे जो mini-projects है वो आप बना सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको ये DOM manipulation समझ में आया है तो अभी हम आगे बढ़ सकते हैं। So let's move on.